तो मॉक एनालिसिस के लिए आपको सबसे पहला काम क्या करना है मैं आपको बता रहा हूं, वह मेक फोर नोटबुक्स। चार नोटबुक्स आपको बनानी है, जब भर जाएंगी तो अगली बनाओ। और वो चारों नोटबुक आपकी चार विषयों की होंगी, एक होगी जीएस की, दूसरी होगी इंग्लिश की, तीसरी होगी रीजनिंग की और चौथी होगी आपकी maths की। ठीक है, इन चारों नोटबुक्स में आप जो मॉक टेस्ट से लर्निंग मिलेगी वो लिखोगे। लर्निंग का मतलब समझ रहे हो आप, जो क्वेश्चंस रॉन्ग होंगे उन रॉन्ग क्वेश्चन के बारे में इंफॉर्मेशन इसमें डालना। गलत गए हो तुम उस सवाल में, यानी वो तुम्हें नहीं आता था, और तुम्हें अगर नहीं आता था तब भी तुमने उसको लगाया, ये सबसे खतरनाक चीज है, ये आपको अपनी कॉपी में लिखना पड़ेगा। दूसरा, not attempted. Not attempted सवाल यह है कि जहां तुम पहुंच ही नहीं पाए, अटेम्प्ट ही नहीं कर पाए, तो ये सवाल भी अगर आपने पढ़ के अटेम्प्ट नहीं किया है तो ये सवाल आपको यहां पर डालना पड़ेगा। ठीक है, रॉन्ग डालने हैं, not attempted डालने हैं। प्लस जो भी सवाल है जिसमें आपने ज्यादा टाइम लिया है, मोर टाइम लिया, तो उसका क्या रीजन है बटे उसमें आपको एक काम करना पड़ेगा, उसमें जो अगर मॉक में कोई बेटर अप्रोच है तो वो बेटर अप्रोच को भी आप अपनी कॉपी में लिखें। इंग्लिश में अप्रोच की बात नहीं होगी, अप्रोच की बात रीजनिंग में हो सकती है और अप्रोच की बात आपकी maths में हो सकती है। इन दोनों विषयों में कि अगर कोई बेहतर अप्रोच है उस सवाल को करने का जो आपको नहीं आता है, वो इस कॉपी में आप लिखोगे। तो ये पूरे एनालिसिस का प्रोसेस है। प्लस जब आप इन चीजों को करोगे और इन चीजों को यहां पर आप नोट डाउन करोगे, आपको आपके वीक एरियाज एक्सपोज होने शुरू हो जाएंगे। देखिए साइकोलॉजी में एक कॉन्सेप्ट है कि जो ह्यूमंस हैं वो अपनी कमजोरियों को इग्नोर करने में माहिर हैं, देख के भी इग्नोर कर देते हैं। वो मेंटली देखेंगे भी कि हाँ मेरी इसमें कमजोरी है, फिर भी उसको वो जस्टिफाई करेंगे, वो इग्नोर करते हैं। It makes very easy for us to ignore things. अपनी गलतियों को स्वीकार ना करना और उसको इग्नोर करते चलना, ये हमारे साथ दिमाग में प्रॉब्लम है। इसलिए गलतियां यहां लिखना बहुत जरूरी है। जब आप इनको लिखोगे, यहां पर नोट डाउन करोगे, नोट डाउन करोगे तो इससे क्या होगा, इससे आपको मिस होने का खतरा नहीं रहेगा। आप इनको बार बार देखते रहोगे कि अच्छा ये मैं गलतियां करता हूं। कि जो जब आप मॉक टेस्ट देते हो तो दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती है कि आपने कितना टाइम लिया एक क्वेश्चन को करने में, आपने कितना टाइम लिया, टॉपर ने कितना टाइम लिया, और एवरेज टाइम आपने कितना लिया। एवरेज कितना है, मतलब अगर जितने लोगों ने भी टेस्ट दिया है तो उन लोगों ने कितना एवरेज टाइम उसमें स्पेंड किया उस पर्टिकुलर क्वेश्चन। ये तीन चीजें इंपॉर्टेंट है। देखो टॉपर ने कितना टाइम लिया उस क्वेश्चन को करने में, एक आइडिया लगेगा आपको कि भाई ये सवाल, अब इसमें टॉपर वाला मिसलीडिंग भी हो सकता है, किसी ने मान लिया तुक्का मारा सीधे एबीसीडी करके, उसका तुक्का सही होगा तो दिखेगा दो सेकंड, तो वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन जो एवरेज टाइम लोगों ने लिया है उससे कम समय आपका तो होना ही चाहिए। अगर एवरेज मतलब औसत, आपको पता है एग्जाम अगर निकालना है तो एवरेज अटेम्प्ट से एग्जाम नहीं निकलता है, ठीक है, एग्जाम निकलता है एवरेज से कहीं ज्यादा अटेम्प्ट से, तब आपका एग्जाम निकलता है अच्छी रैंक के साथ। तो आपके जो अटेम्प्ट का समय होना चाहिए वो एवरेज टाइम से तो ज्यादा होना चाहिए, बेहतर होना चाहिए, कम समय होना चाहिए। तो आपको टॉपर के टाइम को उतना तूल नहीं देना है। इंपॉर्टेंट यह है कि जो एवरेज टाइम स्पेंड है उस क्वेश्चन में बाकी लोगों का जिन्होंने उसको करेक्टली सॉल्व किया है, मेरा समय उनसे कहीं ज्यादा तो नहीं है।
ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर ज्यादा है तो उस पर्टिकुलर सवाल को फिर आप देखो कि इसमें समय कैसे रिड्यूस कर सकते थे, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।